नमस्कार सभी प्यारे विद्यार्थियों को, जैसा कि आप लोगों को पता है आपका एग्जाम आपके सर पर बिल्कुल आकर खड़ा हो चुका है, तो फटाफट से जल्दी से आपके अनुच्छेदों की बात कर लेते हैं। पॉलिटी में कौन-कौन से अनुच्छेद आपके लिए महत्वपूर्ण हो सकते हैं। सबसे पहले आपको अनुच्छेद एक को याद रखना है, जो आपको बताता है संघ का नाम और उसका राज्य क्षेत्र। अनुच्छेद दो की अगर हम बात करें तो ये नए राज्यों के प्रवेश या स्थापना की बात करता है कि यदि कोई बा, बा, बाहरी राज्य, मतलब जो आपकी भारतीय सीमाओं में स्थित नहीं है, यदि वो राज्य भारत में प्रवेश करता है तो उसे जो मिलाया जाएगा वो अनुच्छेद दो के तहत मिलाया जाएगा। अनुच्छेद तीन की अगर हम बात करें तो ये नए राज्यों के निर्माण और वर्तमान राज्यों के क्षेत्रों, सीमाओं या नामों में परिवर्तन की बात करता है। अर्थात जो राज्य वर्तमान में भारतीय गणराज्य में स्थित हैं उनमें से यदि किसी एक राज्य से दो राज्य बनाए जाएं, यदि उसके नाम बदले जाएं या उसकी सीमाओं में परिवर्तन किया जाए तो वो अनुच्छेद तीन के अंतर्गत बनाया जाएगा। आगे की तरफ चलें, आगे यहां पर आपको याद रखना है फिर डायरेक्ट अनुच्छेद चौदह को, जो आपको विधि के समक्ष समता की बात करता है, विधि के समक्ष समता और विधि के समान संरक्षण। इसके अलावा अनुच्छेद पंद्रह इंपॉर्टेंट की कैटेगरी में रखिएगा, कई बार पूछा जा चुका है कि धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग और जन्म स्थान के आधार पर विभेद का प्रतिषेध, मतलब किसी भी व्यक्ति के साथ धर्म के आधार पर, वंश के आधार पर, जाति के आधार पर, लिंग के आधार पर या जन्म स्थान के आधार पर विभेद नहीं किया जाएगा। इसी के अंतर्गत आपको याद रखना है सार्वजनिक स्थानों पर प्रवेश की अनुमति अनुच्छेद पंद्रह में ही शामिल है और उसके अलावा महिला और बच्चों के लिए राज्य के द्वारा विशेष व्यवस्था करना यह भी अनुच्छेद पंद्रह में ही आता है। आगे की तरफ चलें तो आपको याद रखना है अनुच्छेद सोलह को, जो आपको लोक नियोजन के विषय में अवसर की समानता प्रदान करता है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज इसमें याद रखिएगा अनुच्छेद सोलह का भाग चार, ठीक है, आर्टिकल सोलह क्लॉज फोर स्पेशली याद रखिएगा, जो आपको आरक्षण की व्यवस्था के बारे में बताता है। अगर आपसे पूछा जाता है आरक्षण की व्यवस्था कहां शामिल है तो अनुच्छेद सोलह चार आपको याद रखना है। अनुच्छेद सत्रह ये आपसे अस्पृश्यता के अंत के बारे में कहता है। अनुच्छेद अट्ठारह जो है ये आपसे उपाधियों का अंत बताता है, ठीक है। और अनुच्छेद उन्नीस में आपको याद रखना है ये वाक स्वातंत्र आदि विषयक कुछ अधिकारों को संरक्षण प्रदान करता है, जिसके अंतर्गत आपको छह प्रकार की स्वतंत्रताएं प्रदान की गई हैं। इसके अलावा डायरेक्ट आप अनुच्छेद इक्कीस को याद रखें, जो आपको प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण प्रदान करता है। इसी के अंतर्गत मैं आपको बता दूं, आपको राइट टू प्राइवेसी यानी एकांतरता का अधिकार या निजता का अधिकार जो है वो भी अनुच्छेद इक्कीस के तहत ही प्राप्त हुआ है। इसके अलावा अनुच्छेद इक्कीस ए को और याद रखेगा, इसी में जोड़कर याद रखेगा अनुच्छेद इक्कीस ए, ठीक है, अनुच्छेद इक्कीस ए जो आपको शिक्षा का अधिकार प्रदान करता है, मतलब छह से चौदह वर्ष के बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार, यह अनुच्छेद इक्कीस ए के तहत शामिल है। इसके अलावा अनुच्छेद तेईस आपको याद रखना है, मानव और दुर्व्यापार बलात् श्रम का प्रसिद्ध, मानव के दुर्व्यापार, ठीक है, मतलब किसी भी इंसान को खरीदा बेचा नहीं जा सकता और ना ही किसी व्यक्ति से जबरदस्ती कार्य कराया जा सकता है, ये अनुच्छेद तेईस के अंतर्गत है।
इसके अलावा 24 आपको याद रखना है कि कारखानों आदि में बालकों के नियोजन का प्रतिषेध, मतलब फैक्ट्री वगैरह में बच्चों को काम पर लगाया नहीं जा सकता। अनुच्छेद 32 की बात करें तो इसके अंतर्गत आपको याद रखना है अनुच्छेद 32 को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के द्वारा संविधान की आत्मा या हृदय भी कहा गया। अनुच्छेद 32 आपके संवैधानिक उपचारों का अधिकार है। यदि किसी व्यक्ति के मूल अधिकारों का हनन हो जाता है तो वो उन्हें लागू कराने के लिए डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट जा सकता है और सुप्रीम कोर्ट के द्वारा वहां पर कुछ रिट जारी की जाएंगी, ठीक है। इसके अलावा आपको यहां पर याद रखना अनुच्छेद 40 इंपॉर्टेंट है, कई बार आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है, ग्राम पंचायतों का संगठन, ठीक है। आगे की तरफ चले तो 44 पर आ जाइए डायरेक्ट। 44 आपको बताता है नागरिकों के लिए एक समान सिविलता, सिविल संहिता, ठीक है। नागरिकों के लिए एक समान सिविल संहिता, uniform civil code for citizens. इसके अलावा 45 ये बालकों के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का उपबंध करता है। भाई एक चीज देखिएगा, अगर आपसे पूछा जाए शिक्षा का अधिकार मूल अधिकार बनने से पहले किस अनुच्छेद में शामिल था, तो अनुच्छेद 45 आपको लगाना है। 48 जो है इसके अंतर्गत कृषि और पशुपालन के संगठन की बात की गई है, ठीक है। 48 का इंपॉर्टेंट है आपका, पूछा जाता है पर्यावरण का संरक्षण, संवर्धन और वन तथा वन्य जीवों की रक्षा। इसके अलावा आपको याद रखना है अनुच्छेद 50 को, जो कार्यपालिका को न्यायपालिका से अलग करने की बात करता है, separation of judiciary from executive की बात करता है। इसके अलावा अनुच्छेद 51 ये अंतरराष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की अभिवृद्धि से संबंधित है। इसमें इंपॉर्टेंट है आपको याद रखना है अनुच्छेद इक्यावन ए, इक्यावन ए जो बेसिकली जिसके अंतर्गत आपको मूल कर्तव्यों को बताया गया है। इसके अलावा अनुच्छेद तिरपन जो बेसिकली संघ की कार्यपालिका शक्ति के बारे में बताता और कहता है कि संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होगी। इसके अलावा आगे की तरफ चलें तो भैया अट्ठावन याद रखेगा, राष्ट्रपति निर्वाचित होने के लिए क्या योग्यता होनी चाहिए इसका उल्लेख है। अनुच्छेद 60 में, ठीक है, राष्ट्रपति की शपथ का उल्लेख है। अनुच्छेद 61 के अंतर्गत राष्ट्रपति को हटाने की प्रक्रिया अर्थात महाभियोग का उल्लेख है। अनुच्छेद तिरसठ के अंतर्गत भारत के उपराष्ट्रपति पद का उल्लेख किया गया है। आगे की तरफ चलें तो अनुच्छेद बहत्तर आप याद रख सकते हैं, जिसमें बेसिकली राष्ट्रपति की क्षमादान शक्ति के बारे में बताया गया है कि राष्ट्रपति किसी व्यक्ति को किस आधार पर या किन मामलों में क्षमा प्रदान कर सकते हैं। इसके अलावा अनुच्छेद छिहत्तर के अंतर्गत इंपॉर्टेंट है, भारत के महान्यायवादी पद का उल्लेख है। अनुच्छेद उनासी की बात करें तो इसमें संसद के गठन या संसद की संरचना को बताया गया है कि लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति को मिलाकर संसद का निर्माण होगा और राष्ट्रपति संसद का अभिन्न अंग होंगे। इसके अलावा आगे की तरफ अनुच्छेद 80 में राज्यसभा की संरचना, अनुच्छेद इक्यासी में लोकसभा की संरचना, अनुच्छेद पिचासी के अंतर्गत संसद के सत्रों का उल्लेख किया गया है और अनुच्छेद सत्तासी के अंतर्गत राष्ट्रपति का विशेष अभिभाषण शामिल किया गया है।
आगे की तरफ चलें तो अनुच्छेद 102 आपको याद रखना है। यहां पर सदस्यों के लिए निर्भरताएं बताई गई हैं कि मतलब सदस्य जो हैं, लोग जो आपके संसद के सदस्य होंगे, उन संसद के सदस्यों के लिए डिस्क्वालिफिकेशन के आधार क्या होंगे। अनुच्छेद 108 के अंतर्गत यहां पर दोनों सदनों की संयुक्त बैठक का उल्लेख किया गया, इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में आ चुका है। आगे की तरफ चलें तो अनुच्छेद 110 को याद रखिएगा, धन विधेयक की परिभाषा यहां पर दी गई है, इंपॉर्टेंट है, बहुत बार आया हुआ है। इसके अलावा अनुच्छेद 112 ये वार्षिक वित्तीय विवरण, जिसे बेसिकली आप साधारण भाषा में बजट के नाम से जानते हैं, इसका उल्लेख किया गया है। अनुच्छेद 124 उच्चतम न्यायालय की स्थापना और गठन की बात करता है। अनुच्छेद एक सौ तिरपन जो है ये राज्यों के राज्यपाल पद के बारे में आपको बताता है। आगे की तरफ चलें तो अनुच्छेद एक सौ पैंसठ के अंतर्गत राज्य के महाधिवक्ता पद का उल्लेख किया गया है। अनुच्छेद 170 जो है इसमें विधानसभाओं की संरचना के बारे में बताया गया है। अनुच्छेद 171 विधान परिषदों की संरचना से संबंधित है। अनुच्छेद 214 राज्यों के लिए उच्च न्यायालय से संबंधित है। अनुच्छेद 214 जो है वो आपसे कहता है कि प्रत्येक राज्य के लिए उच्च न्यायालय होगा, लेकिन अनुच्छेद 231 कहता है कि भैया दो या दो से अधिक राज्यों के लिए या केंद्र शासित प्रदेशों के लिए एक ही उच्च न्यायालय बनाया जा सकता है। आगे की तरफ आपको याद रखना है अनुच्छेद 312 जो बेसिकली अखिल भारतीय सेवाओं के बारे में आपको बताता है। अनुच्छेद 315 के अंतर्गत संघ और राज्यों के लिए लोक सेवा आयोग का उल्लेख है। अनुच्छेद 324 ये निर्वाचनों के अधीक्षण, निदेशन, नियंत्रण का निर्वाचन आयोग में निहित होना, यानी निर्वाचन आयोग का उल्लेख अनुच्छेद 324, ठीक है। 338 के अंतर्गत राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग, 343 के अंतर्गत संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी, यह उल्लेख आपको मिलता है। फिर आपको अनुच्छेद तीन सौ बावन में राष्ट्रीय आपात नेशनल इमरजेंसी, 356 में संवैधानिक तंत्र की विफलता या फिर राष्ट्रपति शासन, और अनुच्छेद 360 के अंतर्गत वित्तीय आपात आपको देखने को मिलता है। यदि आप इतने अनुच्छेदों को तैयार रखते हैं तो आपसे जो भी प्रश्न एग्जाम में अनुच्छेदों से पूछा जाएगा वो 100% आपके नोट्स में होगा। तो मेरे हिसाब से ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी। जय जय हिंद, जय भारत।